हे गाईस वाट्स आप दिशिवरी फ्रमीगे इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ बेस्मार्टफोंस 2017 का जिसका प्राइस 15,000 के अंदर है जैसे मैं पहले एक वीडियो बनाया था कि बेस्मार्टफों स्पीरिन 10,000 रुपीज तो वो वीडियो में बहुत सारे रिस्पॉंस आया था तो बहुत सार यूजर्स का कमेंट ऐसा भी था कि अगर मीट फ्रेंच हैंसे लेना है 15,000 के अंदर तो कौन सा हैंसे में हमको जाना भी सकते हो सो विडाथ फॉर्थ एडिव लेट्स केट सारेट सबसे पहले दोस तो जो आता है स्मार्टफों यह लिस्ट में हो है सिर्फ यह ने इसका कैमेरा भी अच्छा ही है हाँ थोड़ा बहुत सफर करता है लो लाइट क्वालिटी में लेकिन फिर भी अच्छा डीसेंट कैमेरा इसके साथ आता है सिर्फ यह ने ही गूगल फोटोस बैकाप के लिए आपको दो साल के लिए अनलिमिटेड फ्री स्पेस भी मिलता है गूगल से तो मोटो जी फाइप एक अच्छा खासा हैंसेट है दोस्त विदिन 15,000 की रेंज में बात करें कुछ की स्पेसिफिकेशन की तो इसमें 5 इंच का स्क्रीन साइज है उक्तागोर का प्रोसेसर है 1.4 GHz का ट्रॉक स्पीड है 13 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल कैमेरा कंबिनेशन है पूल HD डिस्प्ले होता है जिसमें 1920 x 1080 पिक्सल रेजलूशन सपोर्ट मिलता है 3 GB RAM में आता है 2800 मिलियांपेर बैटरी है बैटरी कैपैसिटी थोड़ा लो है Moto G5 में Moving on दोस्तों दूसरा जो हैंसेट आता है यह लिसमें होगाई Xiaomi Redmi Note 4 दोस्तों यह हैंसेट बहुती पॉप्यूलर है इंडिया में यह एक हैंसेट Redmi का दावा है कि सबसे ज्यादा दिखने वाला हैंसेट में से है दोस्तों और यह हैंसेट कमाल की है क्योंकि इसका प्राइस सिर्फ 9000 रुपीस है फिंगर्पिन सेंसर साड़ा कुछ अच्छा खासा है कैमेरा भी बहुत अच्छा है हाँ लो लाइट में थोड़ा सफर करता है लेकिन डीसेंट कैमेरा है बैटरी बैक आप तो लाजवाब है दोस्तों बात करें कुछ की स्पेसिफिकेशन की तो रेडमी नोट 4 में यह 5.5 इंच का स्क्रिंट साइज है यह पर अक्टकूर प्रोसेसर मिल जाता है अपको टूगार्थ की क्लॉक स्पीड में 13 मेंगापिक्सल 5 मेंगापिक्सल का कैमेरा कंबिनेशन है फूल इच्टी डिस्प्लेय है 1928-180 पिक्सल रेजलूशन सपोर्ट है 4GB RAM वैरियन सबसे उपर होता है 64GB RAM इंटरनल मेमरी जिसमें आता है 4100 mAh बैटरी में यह मिलता है दोस्तों तो बहुत ही अच्छा आता है Redmi Note 4 दोस्तों तीसरा जो हैंसे आता है यह लिसमें होया Honor 66 यह भी बहुत अच्छा है बहुत अच्छा बिल क्वालिटी है देखने में भी बहुत बरिया है अच्छा बैटरी लाइफ है डीसेंट कैमेरा है और खासकर कि फिंगर्पिन स्कैनर्स बहुत अक्यूरेट है Honor 66 पे 5-inch का स्क्रिंग मिल जाता है अपको ओक्ता को प्रोसेसर 1.7 GHz की क्लॉक स्पीड में आता है 12 मेंगापिक्सल 8 मेंगापिक्सल कर कैमेरा कंबिनेशन होता है Full HD डिस्प्ले आता है 1080-1920 पिक्सल पिक्सल प्रोट आता है 4GB RAM 64GB इंटरल मेंबरी में आता है 3340 mAh बैटरी कैपसिटी है दोस्तों चौथा जो हैंड़ो पीटू प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा डिल आता है यह हैंड़ो पीटू का हाँ दोस्तो 15,000 के रेंच में शायर लेनवो पीटू बहुत ही अच्छा एंसेट है ओवरल परफॉर्मेंस अगर देखे तो बात करें कुछ की स्पिसिफिकेशन की तो इसमें आपको 5.5 इंच का स्क्रीन साइज आता है Octa-Core प्रोसेसर जिसका clock speed 2 GHz होता है 13MP और 5MP का camera combination होता है Full HD display 1920 x 1080 pixel resolutions 3GB RAM Android 6 marshmallow पर आता है जो की थोड़ा negative point है battery capacity 5100 mAh का हाता है जो की बहुत ही अच्छा है Lenovo P2 में दोस्तों पाच्छवा हैंसेट है Lenovo Z2 Plus जो की pricing के सबसे बहुत अच्छा फीचर भी आता है इसका खासियत home button में होता है जो की बहुत सारे fixings भी available आता है इसके home button में हाँ दोस्तों Lenovo Z2 Plus एक बहुत अच्छा handset है बहुत अच्छा will quality भी होता है इसका decent battery life भी है बात करें की specifications की तो इसमें 5 inch का screen size मिल जाता है quad core processor जिसका clock speed 2.15 GHz आता है 13 megapixel और 8 megapixel का camera combination होता है full HD display 1920 x 1080 pixel resolution support आता है इसमें 3 GB RAM 32 GB internal memory में आता है ये 3500 mAh बैटरी आता है दोस्तों 6 और आखिर में जो handset आता है ये list में होगा है Samsung Galaxy J7 Prime 16 GB internal memory module जो होता है ये handset पहले तो launch भात है 17,000 के आसपास में लेकिन इसका price खटके आप 15,000 में आ गया है जो 16 GB internal memory का RAM variant है देखने में ये handset बहुत अच्छा है अच्छा fingerprint sensors भी है decent battery life है इसमें तो ये handset कमाल की है दोस्तों और बात करें कुछ की specifications की तो इसमें आपको well-designed metal build बिल जाएगा S power planning feature भी है इसमें 5.5 inch का screen size है octagon का processor 1.6 GHz का clock speed 13 megapixel, 8 megapixel का camera combination जिसका focal aperture भी अच्छा है Full HD display में आता है 3300 mAh बैटरी है इसमें तो ये था दोस्तों जितना सारा list है within 15,000 की आस पास में 2017 का Jojo model अभी तक आया है उसमें से 6 best smartphones तो अगर आप खरिदना चाहते हो कोई दी smartphone ये 6 handsets में से आप ले सकते हो एक और handset अगर मैं जोड़ना चाहता हूँ आपे तो वो है Coolpad Cool1 Dual जो की 13,000 की आसपास में pricing है जिसमें 4 GB RAM variant आता है octagon का processor है अच्छा battery life है और बहुत ही अच्छा camera है क्यामरा में बहुत सारे trickings भी है Liiko और Coolpad का joint collaboration में आया है Coolpad Cool1 Dual जो की बहुत ही अच्छा handset है वो handset भी आप देख सकते हो तो होप सो यह वीडियो हिलफुल रहा है आप सभी के लिए जितना हो सके इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए सभी के साथ क्योंकि knowledge और information सभी के साथ बढ़ना चाहिए और अगर आप ऐसे ही trending take news जो की चल रहा है इंडिया में अगर आपको कोई भी क्वेरी या कॉमेंट हो या कॉमेंट सेक्शन में भी डाल सकते हो या फिर आप ट्वीटर फेस्बूक या गूगल प्लस में भी पोस्ट कर सकते हो आपको सिर्फ यूज़ करना परेगा हैस्टैग एगज़स फर यू so that will be it guys, bye for now